What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover. ये देखिए कितनी शानदार पिक्चर है और कितना शानदार मैसेज दे रही है यहाँ पर। ये है गाड़ी और गाड़ी के सामने है बोतल। मतलब कहने का ये है जब बोतल पीकर आदमी गाड़ी चलाता है, यानी कि दारू या शराब पीकर गाड़ी चलाता है, तो गाड़ी के साथ साथ में आदमी भी टूटता है और बोतल भी टूटती है, सब कुछ टूट जाता है और सब कुछ तहस नहस हो जाता है। और सबसे गंदी बात पता है क्या होती है इसकी? ये सबसे गंदी बात ये होती है कि वो इंसान भी मारे जाते हैं जिनकी कोई खता नहीं होती है। जो पी के चला रहा है उसको तो मरना ही मरना है, साथ में उन इंसान को भी ले डूबता है जिसने कभी कोई गलती नहीं की है। तो इस तरीके से देखिए इसने शानदार तरीके से यहाँ पर मैसेज देने की कोशिश की गई है कि कभी भी कोई भी कंडीशन क्यों ना हो, सबसे पहले तो आप लोगों को पीना नहीं है। अगर फिर भी लत लग गई है, किसी भी तरीके से कोई ऐसी आदत बन गई है, तो कोशिश ये करनी है कि हमेशा अपने घर पे बैठ के पिए और खासकर शाम को पी के अपना सो जाए आराम से, ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े। क्योंकि देखिए यार ये एक लाइफ है, कितने आसानी से नहीं मिलती है, बहुत जद्दोजहद से ये लाइफ मिली है और किसी तरीके से अपने आप को कामयाब बना पाए हैं। कुछ लोग होते हैं जो अपने आप को अपने पैरों पर खड़ा कर पाते हैं प्रॉपर वे में, और अगर इस तरीके की आदत में पड़ जाते हैं तो फिर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये कितनी खतरनाक होती है उसकी फैमिली के लिए भी और खासकर उसके खुद की बॉडी के लिए भी, और जो उसके ऊपर डिपेंडेंट है उनकी तो वैसे ही कहानी खराब हो जाती है, क्योंकि बहुत ज्यादा सोसाइटी में भी और फैमिली में भी आप लोगों को देखने को मिलेगा बहुत ज्यादा इंसल्ट भी होती है। साथ ही साथ मतलब किसी भी एरिया में आप लोग ये नहीं बोल सकते हैं कि इस चीज का फायदा है। तो फिर जब इस चीज का इतना नुकसान है तो इतना ज्यादा यूज क्यों करते हैं? तो कोशिश यही करनी है कि इस तरीके की चीजों से बहुत दूर रहना है ताकि अपने आप को भी सेफ रख सकें और अपनी सोसाइटी को भी सेफ रख सकें। ओके, आगे बढ़ते हैं। Nano Magazine के तहत हम लोग देखेंगे यहाँ पर P I B all India radio की न्यूज और काफी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो आप लोगों के एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। चाहे किसी भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं, ये आप लोगों के लिए काफी फायदेमंद साबित होने वाले हैं। और शाम को हमारा रहता है पांच बजे आप लोगों को डेली क्वेश्चन की वीडियो मिलती है और यहाँ पर आने वाले टाइम में आप लोगों को कई सारे चेंजेस देखने मिले चेंजेस देखने को मिलेंगे इन क्वेश्चन की वीडियो में। खासकर आप लोगों को मैं बोल सकता हूँ कि फर्स्ट ऑफ मे से आप लोगों को काफी कुछ यहाँ पर चेंज देखने को मिलेगा, क्योंकि अब मैं इसमें चेंज करूंगा अकॉर्डिंग टू your exam, ठीक है ना। तो आने वाले टाइम में और आप लोगों को Nano Magazine में भी कई सारे चेंज देखने को मिलेंगे। मैंने कुछ प्लान किया है जो कि आप लोगों को फर्स्ट ऑफ मे से काफी कुछ देखने को मिलने वाला है। ओके, तो एंजॉय कीजिए, रिवीजन करते रहिए और बाकी मैं आप लोगों की हेल्प करूंगा किस तरीके से आप लोगों को रिवाइज करनी है, तो वो भी चीजें मैं कुछ इंक्लूड करने की कोशिश करूंगा इन दोनों ही पोर्शन में, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं, क्योंकि आप लोगों के एग्जाम काफी पास में आ रहे हैं, इसी तरीके से आप लोगों को देखना पड़ेगा। bank की तैयारी करें चाहे ssc की और चाहे आप लोग upsc की, तो आप लोगों को रिवीजन मोड में लग जाना चाहिए, रिवीजन साथ साथ में चलता रहना चाहिए आप लोगों का। फर्स्ट आर्टिकल है, बात की जा रही है फ्रीडम ऑफ प्रेस के बारे में। देखिए जब बात आती है यहाँ पर फ्रीडम ऑफ प्रेस की, तो आप लोग इसको एक अलग पिलर मान सकते हैं, मतलब डेमोक्रेसी का एक अलग पिलर मान सकते हैं। जिस तरीके से लेजिस्लेटिव होती है जो कि लॉ बनाती है, एग्जीक्यूटिव होती है जो कि लॉ बनाए जाने वाले को इंप्लीमेंट करती है, और जुडिशरी होती है जो कि सब पर देखरेख रखती है। इसी तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा प्रेस होती है जिसको मीडिया हम लोग बोलते हैं, उसको फोर्थ पिलर बोला जाता है। कहने का मतलब क्या है, जब लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी मान लीजिए किसी भी हद तक ढंग से काम नहीं कर रही है, तो सारी चीजें जनता के सामने निकाल के लेके आती है यहाँ पर प्रेस। प्रेस बिल्कुल डायरेक्टली सारी चीजें जनता के सामने लेकर आती है, इसलिए इसको कभी कभी फोर्थ पिलर भी बोला जाता है। तो अभी आप लोगों को देखने को मिलेगा इंडिया की रैंक जो आई है एक सौ अड़तीस है in world press world press freedom में। और सबसे गंदी बात यहाँ पर क्या है कि ये हमारी जो रैंक है ये गिरती ही गिरती जा रही है। आप लोगों को देखने को मिलेगा दो हज़ार, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दो हज़ार पंद्रह में ये एक सौ छत्तीस, ठीक है ना, और दो हज़ार सोलह में ये एक सौ तैंतीस आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप लोग देखते हैं अब एक सौ अड़तीस हो गई है। मतलब हम लोग नेगेटिव डायरेक्शन में ही चलते चलते जा रहे हैं। ये आप लोगों के सामने पिक्चर रखी है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि आप लोग देखते हैं सोसाइटी में काफी ऐसी चीजें होती हैं कि प्रेस को कई बार उस पर पाबंदी लगाई जाती है, कई सारी चीजें उसको अलाउ नहीं की जाती है। और बहुत सारे जो प्रेस रिपोर्टर हैं जो काफी अच्छे तरीके से जो असली चेहरा होता है सामने सामने निकाल के लेके आते हैं, उनकी कई बार हत्या कर दी जाती है। गौरी लंकेश का नाम आप लोग ले सकते हैं, मार दिया गया था जिस तरीके से वो अपने लोकल एरिया में जनता को जागरूक करने का काम कर रहे थे। और ऐसे बहुत सारे रिपोर्टर हैं, तो इनका नाम आप लोग याद रख सकते हैं। और इससे क्वेश्चन पूछने के काफी चांसेस अब की बार लग रहे हैं। जिस तरीके से गौरी लंकेश का केस काफी न्यूज में था और भी कई सारे रिपोर्टर आप लोगों ने देखा होगा, नॉर्थ ईस्टर्न एरिया में भी कई सारे रिपोर्टर हमारे यहाँ पर मारे गए थे, तो इसलिए ये रैंक इंपॉर्टेंट है। एक सौ ये एक सौ अड़तीस रैंक है हमारी एक सौ अस्सी कंट्री में, तो इंपॉर्टेंट है, हल्का सा थोड़ा आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा पहली भी रैंक आप लोग याद रखते हैं, दो हज़ार सोलह में क्या रही है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, दो हज़ार पंद्रह में हमारी क्या रैंक रही है। तो ये हल्की हल्की सी आप लोगों के सामने आइडिया होना चाहिए। अभी ये रैंक आप लोगों के सामने है, ठीक है, तो दो हज़ार सत्रह की। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर पता होना चाहिए किसके द्वारा ये रैंक दी जाती है, तो ये है यहाँ पर रिपोर्टर्स सेंस, ये फ्रंटियर्स। इसके अलावा ये वाला नाम आप लोग एक बार को भूल सकते हैं, पर ये वाला नाम आप लोगों को याद रखना है, इससे क्वेश्चन पूछा जा सक जा चुका है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको आप लोग एन जी ओ बोलते हैं, और ये इसका फॉर्मेशन किया गया था नाइनटीन एटी फाइव में, ठीक है ना, उन्नीस सौ पचासी में, मतलब अट्ठारह सौ पचासी में आप लोग याद रख सकते हैं कांग्रेस का गठन किया गया था, और उसके सौ साल बाद उन्नीस सौ पचासी में ये आप लोगों के सामने कुछ भी आप लोग तिड़मबाजी दर के याद रख सकते हैं। किस तरीके से जर्नलिस्ट को क्या क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है वो सारा डेटा इकट्ठा करके ये रैंकिंग तैयार करते हैं। और इन्होंने ये रैंकिंग स्टार्ट की थी दो हज़ार दो से, और इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा अगर इसमें किसी कंट्री की रैंक अच्छी है तो इसका मतलब वो कंट्री काफी शानदार है, वहां पर सब अपनी बातें रख सकते हैं, किसी को रोक रोक टोक नहीं है कोई ज्यादा है, और आराम से मतलब मीडिया को काफी अच्छे से वहां पर तजब्बुद दी जाती है, ठीक है। पर लेकिन अगर रैंकिंग अच्छी नहीं है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। इसका आप लोगों को देखने को मिलेगा। चलिए जाकर थोड़ा हेडक्वार्टर निहारिएगा, कहां पर है ये स्टेब्लिश, कहां पर है, आप लोगों को ये देखना है, ठीक है। ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसके अलावा आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर नॉर्वे ने टॉप किया है, और स्वीडन, और ये आप लोगों को देखने को मिलेगा नीदरलैंड, इसे सेकंड और थर्ड आप लोगों के सामने है, ठीक है। और नॉर्थ कोरिया यहाँ पर बॉटम है, नॉर्मल सी बात है, नॉर्थ कोरिया को आप लोगों को पता है, नॉर्थ कोरिया के लीडर है किम जोंग उन, ठीक है। ये हो गया साउथ कोरिया और ये हो गया नॉर्थ कोरिया, हमारा प्यारा भारत इसके साथ में कंपेयर कर सकते हैं। अभी साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के लीडर मिलने वाले हैं, मिलने वाले हैं आज ही के दिन ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना। तो इसलिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कई सारी बातें की जाएगी, किस तरीके से सोल्यूशन कर सकते हैं आगे आने वाले टाइम में। तो यहाँ पर सबसे बॉटम में है ये कंट्री, क्योंकि यहाँ पर डिक्टेटरशिप प्रे की जाती है, किसी को कुछ भी अलाउ नहीं किया जाता है, सारी चीजें अपने हिसाब से करके चलते हैं। और नेक्स्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा नॉर्वे और स्वीडन टॉप पे है, तो ये कंट्री आप लोगों को देखने को मिलती है। ये हो गया नॉर्वे और ये हो गया स्वीडन, तो काफी इंपॉर्टेंट कंट्री है, इनके बारे में भी आप लोगों को हल्का सा आइडिया होना चाहिए। ओके, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर उन्नत भारत अभियान के बारे में। देखिए किस तरीके से हम अपनी कंट्री को उन्नत बना सकते हैं उसके ऊपर फोकस किया जाता है। और यहाँ पर उन्नत बनाने की जब बात आती है तो सीधा आप लोगों के माइंड में एकदम डायरेक्ट किसका नाम आना चाहिए, ये हमारे जो गांव होते हैं उनका नाम आना चाहिए, मतलब हमारा जो रूरल एरिया होता है उसका नाम आना चाहिए। क्योंकि अगर हमारा रूरल एरिया एक बार को ढंग से उन्नत हो पाता है तो हमारी पूरी कंट्री ढंग से उन्नत हो पाएगी। तो उसी के ऊपर फोकस देकर चला जाता है उन्नत भारत अभियान के। इसमें यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी को किस तरीके से जो गाँव के एरिया में किस तरीके से कनेक्ट करके हम लोग उनको प्रॉपर वे में फैसिलिटी प्रोवाइड करा सकते हैं, इस पर फोकस किया जा सकता है। और किस तरीके से जो टेक्निकल इंस्टीट्यूशन होते हैं इनकी हेल्प लेकर अपने गांव में हम लोग टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करा सकते हैं, इन चीजों पर फोकस किया जाता है। कहने का मतलब यह है किस तरीके से हम लोग अपने गांव को सुधार सकते हैं, अपने गांव को और अच्छी फैसिलिटी प्रोवाइड करा सकते हैं, चाहे टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से ले, चाहे एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से लिए, हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप लोग ले सकते हैं। तो यही यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। प्रोजेक्ट किसका है, जब बात आती है इंस्टीट्यूशन की, मैंने आप लोगों को पहले बताया था एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन का जहां जिक्र आ जाता है वहां मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी आप लोगों को देखने को मिलेगी, ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट। तो ये सेकंड एडिशन आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो सेकंड एडिशन यहाँ पर ये उन्नत भारत अभियान का है, जिसके तहत सात सौ पचास एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन पूरी कंट्री में यहाँ पर चुने गए हैं, उनमें से स्टूडेंट निकाले गए हैं, मतलब सात सौ पचास एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में से स्टूडेंट निकाले गए हैं। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा पूरी कंट्री में कॉलेजेज और यूनिवर्सिटी में से जो बच्चे निकल कर आए हैं, किस तरीके से जो गाँव के लोग रहते हैं वो किस तरीके से अपनी प्रॉब्लम फेस करते हैं, तो उनकी लाइफ को जीने की कोशिश की जाएगी इन स्टूडेंट्स के द्वारा। गांव में जा जाकर ये चीज़ों को देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं ये लोग, मतलब जो हमारे गांव में लोग रहते हैं, और किस तरीके से क्या क्या फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जा सकती है उनको आने वाले टाइम में, उसके लिए यहाँ पर पॉलिसी और प्लान क्रिएट किए जाएंगे। तो यह है उन्नत भारत अभियान। कहने का मतलब क्या है, जो स्टूडेंट्स हैं ये यहाँ पर कलेक्टिवली अलग अलग एरिया में जो भी उनका इंस्टीट्यूशन है, मान लीजिए कोई इंस्टीट्यूशन यहाँ पर न्यू दिल्ली में है तो उनके पास में कौन सा गांव है, उस गांव में ये जाएंगे और उस गांव में देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम है और क्या क्या उनका सोल्यूशन निकाला जा सकता है। ये है प्रोजेक्ट यहाँ पर, ठीक है। तो जो भी चैलेंज यहाँ पर किए जा रहे हैं उनको फिर सोल्यूशन निकालने की कोशिश की जाएगी और पब्लिक और प्राइवेट दोनों मिलकर यहाँ पर काम करेंगे। ओके, आई I T Delhi को यहाँ पर टोटल आप लोगों को देखने को मिलेगा नोडल सेंटर बनाया गया है, जिससे कि चीजों को ढंग से आगे प्रोपेगेट करके चला जा सके और आगे कोऑपरेट किया जा सके, ठीक है। तो आप लोगों से कोई पूछे उन्नत भारत अभियान किससे रिलेटेड है, तो किस तरीके से हम अपने गांव वाले एरिया को सुधार सकते हैं और ज्यादा इंप्रूवमेंट ला सकते हैं with the help of educational institution जो उस एरिया में है। यह है उन्नत भारत अभियान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और गांधी जी के बारे में आप लोग जानती हैं, गांधी जी तो हमेशा से ये कहते थे कि हमारा जो हमारा जो एक तरीके से जो इंडिया है वो गांव में बसता है। अगर आप लोग गांव को सुधार पाते हैं तो तभी आप लोग इंडिया को सुधार पाएंगे। और इसीलिए कहीं ना कहीं जो आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारी कंट्री में जो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया है वो आप लोगों को यही देखने को मिलेगा किस तरीके से हम लोग पंचायती राज सिस्टम अपनी कंट्री में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। कहीं ना कहीं फिलोसफी जो निकल कर आती है वो महात्मा गांधी जी आप लोग बैकग्राउंड यहाँ पर मान सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट बात की जा रही है नाबार्ड के बारे में। आप लोगों ने देखा होगा नाबार्ड का अलग से एग्जाम भी होता है, काफी इंपॉर्टेंट bank bank काफी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन आप लोग इसको बोल सकते हैं, खासकर जब बात आती है हमारे गांव वाले एरिया में इंप्रूवमेंट करने के लिए। अगर इसकी फुल फॉर्म देखें तो आप लोगों को पता चल जाएगा काम किसके लिए करता है, national banking for agriculture and the rural development. किस तरीके से एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट हम लोग कर सकते हैं, ये यहाँ पर नाबार्ड का काम आप लोगों को देखने को मिलेगा। उसके लिए यहाँ पर लोन वगैरह प्रोवाइड कराया जाता है नाबार्ड के द्वारा, या फिर एड भी प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक है ना। लोन वगैरह वो होता है जो रिटर्न करना पड़ता है, एड वो होता है जो रिटर्न नहीं करना पड़ता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं ये है दस हजार बारह करोड़ टोटल यहाँ पर यूपी को दो हज़ार सत्रह अट्ठारह में यहाँ पर एड प्रोवाइड कराया गया है। किस तरीके से स्पेशलाइज फोकस दिया जा सकता है एग्रीकल्चर क्रेडिट पे। आप लोग देख सकते हैं योगी गवर्नमेंट आई थी, योगी गवर्नमेंट ने आते ही ये बोला था कि हम लोग लोन माफ करेंगे, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं लोन माफ करना बहुत बड़ा रीजन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है कि कहां से पैसा निकल कर आएगा, क्योंकि लोन माफ कर तो देती है गवर्नमेंट, पर लेकिन ये असलियत में जिसका माफ किया जाता है एक तो उस तक पहुंचता नहीं है, और फिर किस तरीके से वो लोन दिया जाना है वो सारी चीजें भी देखनी पड़ती है। तो इसलिए एग्रीकल्चर क्रेडिट पे बहुत ज्यादा फोकस किया गया था। और किस तरीके से अचीव कर सकते हैं, देखिए जो आप लोगों को देखने को मिलेगा आर आर बी है, जो रीजनल रूरल जो bank होते हैं, कोऑपरेटिव्स होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं, किस तरीके से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो वुमेन का हेल्प करे उन पर फोकस दिया जाना है, सेल्फ हेल्प ग्रुप भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। मतलब बहुत सारे अलग अलग इनिशिएटिव और लिए गए। एग्रीकल्चर क्रेडिट मेन फोकस था, पर लेकिन और भी कई सारे आप लोगों के सामने फोकस है जिनको इंप्रूव करने की कोशिश की गई। और इसके अलावा डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत ज्यादा फोकस किया जा रहा है। हम लोगों ने डिस्कस किया था पोस्टल ऑफिस के बारे में, ठीक है। तो पोस्टल ऑफिस और ये सारी चीजें रूरल में किस तरीके से हम लोग आने वाले टाइम में, क्योंकि जो गांव वाला एरिया है अगर हम लोग उसमें एंटरप्रेन्योरशिप डेवलप कर देते हैं, मतलब उनको एक तरीके से बिजनेस की स्किल प्रोवाइड करवा सकते हैं। छोटे छोटे एरिया में छोटे छोटे बिजनेस अगर स्टेब्लिश ये लोग कर पाए गांव वाले एरिया में जो हमारे लोग रहते हैं, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा बाहर काम करने के लिए नहीं आने आना पड़ेगा इन लोगों को, मतलब अपने ही एरिया में सब कुछ इनको मिल जाएगा, वहीं पर जॉब भी मिल जाएगी और सारी चीजें फैसिलिटी होगी। और किस तरीके से इन एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करवा सकते हैं हम इन सब चीजों के लिए, तो पूरा फोकस इसी पे रहता है। तो आने वाले टाइम पे यही रहेगा कि रूरल एंटरप्रेन्योरशिप किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं, खासकर बुंदेलखंड वाला रीजन जहां पे आप लोगों को सूखा बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, तो ड्रोथ की वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलती है, बहुत ज्यादा जो ये रीजन है बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करता है। किस तरीके से क्रॉप रेजिड्यू मैनेजमेंट यहाँ पर किया जा सकता है, इंफ्रास्ट्रक्चर इरिगेशन के लिए क्या प्रोवाइड करा सकते हैं हम लोग, तो ये सारे एरिया यहाँ पर रहने वाले हैं अब आने वाले साल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हल्का सा आइडिया आप लोगों को होना चाहिए इस bank के बारे में भी। आगे बढ़ते हैं, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। नेक्स्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा, यहाँ पर बात की जा रही है वर्ल्ड bank के साथ में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का लिंक, लीगल एग्रीमेंट यहाँ पर देखने को मिला है। आखिर क्या है, किस एरिया में काम करने वाले हैं, ये काम करने वाले हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और वर्ल्ड bank दोनों मिलकर यह बायोफार्मास्यूटिकल जो एरिया होता है उसमें काम करने वाले हैं। मतलब जो हमारा बायोफार्मा वाला एरिया है, खासकर मेडिसिन की आप लोग बात कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। मेडिसिन वगैरह जो उसके रिलेटेड इक्विपमेंट होते हैं जो भी वहां पर यूज होते हैं, तो उनको किस तरीके से हम लोग अच्छे से अपनी कंट्री में प्रोवाइड करा सकते हैं, उसके लिए एग्रीमेंट यहाँ पर किया जा रहा है। तो बायोटेक्नोलॉजी जो इंडस्ट्री है उसमें रिसर्च करने के लिए असिस्टेंट काउंसिल आप लोग देखने को मिलते हैं यहाँ पर B I R A C. इसके अलावा पी एस यू जो है, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी और department of economic affair, ministry of finance, international Bank for reconstruction and development जिसको I B R D A, तो ये सारे मिलकर वर्ल्ड bank के यहाँ पर ये मिलेगा वर्ल्ड bank के बिहाफ में, और ये वाले हैं हमारी कंट्री के जो मिलकर यहाँ पर काम करने वाले हैं कि किस तरीके से हमारी कंट्री में बायोटेक्नोलॉजी वाला जो फील्ड है, ये बायोफार्मा वाला सॉरी, इसको किस तरीके से हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो टोटल लोन जो यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, जो कॉस्ट यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएगी वो दो सौ पचास मिलियन डॉलर प्रोवाइड कराया जाएगा पांच सालों में, ठीक है। फिफ्टी परसेंट जो फंडिंग आप लोगों को देखने को मिलेगी ये वर्ल्ड bank के लोन के रूप में हमको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर ministry of science and technology आप लोगों के सामने है, इसके अलावा फाइनेंस मिनिस्ट्री, ये सब मिलकर इकोनॉमिक अफेयर डिपार्टमेंट यहाँ पर काम कर रहे हैं कि किस तरीके से हमारी कंट्री में एम यही है कि अफोर्डेबल और इफेक्टिव जो फार्मास्यूटिकल जो जो प्रोडक्ट हैं या फिर वैक्सीन हैं या फिर जो भी बायोलॉजिक्स, जो भी यहाँ पर आप लोगों को मेडिकल डिवाइस, जो भी यहाँ पर मतलब हेल्थ को सही रखने के लिए हो सकती है चीजें अवेलेबल होनी चाहिए, उन सब पर फोकस देकर यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है। तो वर्ल्ड bank और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आप लोग देखते हैं, ministry of science and technology बोल सकते हैं, मिशन मोड में काम कर रहे हैं इन सब चीजों को टैकल करने के लिए, फैसिलिटी अच्छी खासी प्रोवाइड करवाने के लिए। ओके, इंपॉर्टेंट बनता है जब हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड कोई इस तरीके का एग्रीमेंट होता है वर्ल्ड इंटरनेशनल बॉडी के साथ में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है बैम्बो के बारे में, जिसको आप लोगों ने सुना होगा, बांस भी बोलते हैं, और आप लोगों ने बहुत सारी जगह इसका यूज देखा होगा। कई बार आप लोग देखते हैं पुल वगैरह बनाने में यूज होता है, चारपाई वगैरह बनाने में इनका यूज होता है, और भी जो घर गांव वाले एरिया में जो झोपड़ी वगैरह बनाई जाती है, जिनको छप्पर वगैरह भी बोला जाता है, इनमें इनका यूटिलाइजेशन आप लोगों को देखने को मिलेगा। मतलब बहुत सारे आप लोगों को देखने को मिलेगा, अलग अलग एरिया में इनका यूज किया जाता है। तो आखिर न्यूज में क्यों है, रीस्ट्रक्चर कर दिया गया है नेशनल बैम्बो मिशन को। यहाँ पर cabinet committee on economic affair के द्वारा अप्रूव कर दिया गया है नेशनल बैम्बो मिशन को कि किस तरीके से इसको रीस्ट्रक्चर किया जाएगा। अब इसके तहत और ज्यादा यहाँ पर जो बचा हुआ टाइम पीरियड है, देखिए आप लोगों को पता है अभी फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन हमारी कंट्री में आया है, तो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन दो हज़ार बीस से अपना काम स्टार्ट करेगा, मतलब रिकमेंडेशन देगा और उसके बाद में उसको इंप्लीमेंट दो हज़ार बीस से पच्चीस तक किया जाएगा। तो अभी जो फोर्टींथ फाइनेंस कमीशन के दो साल बचे हुए हैं दो हज़ार अट्ठारह से दो हज़ार बीस तक, उसके तहत देखने को मिलेगा यहाँ पर बारह सौ नब्बे करोड़ रुपए यहाँ पर दिए जाएंगे। किस तरीके से यहाँ पर सस्टेनेबल बना सकते हैं जो बैम्बो वाला एरिया है, मतलब जो यहाँ पर बांस वगैरह की जो खेती है किस तरीके से हम उसको प्रॉपर वे में सस्टेनेबल बना सकते हैं, इस पर पूरा फोकस रहने वाला है। देखिए सबसे बड़ी बात ये होती है, खेती तो हो रही है पर लेकिन किस तरीके से जहां से जो प्रोडक्ट निकल के आ रहा है, मान लीजिए गेहूं निकल के आया तो गेहूं का हम लोग को ब्रेड बनाना है और भी कुछ यूज करना है, इस तरीके से जो प्रोडक्ट निकल के आ रहा है एग्रीकल्चर से उसको इफेक्टिवली किस तरीके से हम लोग यूज कर सकते हैं ताकि मार्केट में अगर उसको उतारा जाए तो उसकी वैल्यू मिल जाए, पूरा फोकस उस पर रहता है। उसी के लिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया जाता है, उसी के लिए मार्केट से मार्केट के ओरिएंटेड प्रोडक्ट निकालने की कोशिश की जाती है उस प्रोडक्ट से। तो ये सारा एक होलिस्टिक जो जो बैम्बो है हमारा, जो बांस वाला सेक्टर है, उस पर फोकस देकर चला जाता है। और अगर उस पर बांस वाले सेक्टर पे हम होलिस्टिकली फोकस देकर चलेंगे तभी ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, खासकर जो गांव वाले एरिया में हम लोग डेवलपमेंट कर पाएंगे, तभी गांव वाले एरिया में प्रॉपर वे में हम लोग यहाँ पर उनको फैसिलिटी प्रोवाइड करवा पाएंगे ताकि उनका जो अर्निंग है वो बढ़ सके। तो एक पूरा चैन स्टेब्लिश करने की कोशिश की जाती है ताकि बांस निकले खेतों में से, फिर वो बीच में आप लोगों को देखने को मिला उसमें जाए, मतलब मैन्युफैक्चरिंग एरिया में उसको घुसाया जाए, मतलब क्या क्या उससे बनाया जाना है, क्या क्या प्रोडक्ट बनाया जाना है, फिर ये प्रोडक्ट मार्केट में उतारा जाए। तो इस तरीके से पूरा एक आप लोगों को देखने को मिलेगा, एक पूरी मार्केट को डेवलप करने का काम किया जाता है। स्कीम स्टार्ट की गई थी दो हज़ार छह सात में और तब से ये लेकर आप लोगों को देखने को मिलेगा प्रॉपर वे में काम कर रही है। बीच में आकर इसको सबज्यूम कर दिया गया था किसके साथ में, ये ministry ministry for integrated development of horticulture, horticulture के साथ में इसको जो इसके लिए जो इसके लिए यहाँ पर प्रोजेक्ट चल रहा है उसके साथ में इंटीग्रेटेड कर दिया गया था। पर लेकिन ये दो हज़ार पंद्रह सोलह तक रहा, फिर इसको अलग से मिशन बना दिया गया, ठीक है। तो हॉर्टिकल्चर में आप लोग देखते हैं, मतलब मान लीजिए जो फल फूल वगैरह जो इनकी खेती होती है एक्स्ट्रा जो आप लोगों को देखने को मिलेगा उसके साथ में यहाँ पर इसको कर दिया गया था। प्रमोट किस तरीके से कर सकते हैं, जहां जहां पर बैंगो की खेती सबसे ज्यादा होती है उसके लिए फोकस दिया जाता है यहाँ पर इसके लिए, ठीक है ना। तो फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन, आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन है, ठीक है, जो फिलहाल अभी जो फिलहाल अभी चल रहा है फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन। और बाकी फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन यहाँ पर लाई गया है, उसके बारे में आप लोगों को तो अभी पता ही होगा, बाकी तो आप लोगों को आगे न्यूज़ उसके बारे में मिलती ही रहेगी क्योंकि अभी तो रिपोर्ट सबमिट की नहीं गई है, अभी आने वाले टाइम में रिपोर्ट सबमिट की जाएगी तो बहुत बार उसके बारे में हम लोग पढ़ सकते हैं। तो थोड़ा सा आइडिया आप लोगों को फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के बारे में पैरेलल में होना चाहिए। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। अब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है जब बात आती है यहाँ पर शेड्यूल एरियाज की, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारी कंट्री में पंचायती राज सिस्टम इंप्लीमेंट किया गया। तो normal Panchayati Raj system seventy third constitution amendment के तहत आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारी कंट्री में इंप्लीमेंट किया गया। पर लेकिन कुछ ऐसे एरिया है जहां पर हम नॉर्मल पंचायती राज सिस्टम इंप्लीमेंट नहीं कर सकते, तो उन एरिया में फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल एरिया यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो इंप्लीमेंट किया जाता है एक प्रॉपर वे का पंचायती राज सिस्टम। मतलब यहाँ पर पंचायतों के पास में पैसा नहीं होता है जो नॉर्मल आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप लोगों को मैंने उस टाइम पर पॉलिटी में जब पढ़ा रहा था डिटेल में ये बातें पढ़ाई थी, कंपेयर भी किया था फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल एरिया को, लिंक जाकर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस वीडियो को। अगर डिटेल में आप लोग फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल एरिया के बारे में पढ़ सक पढ़ना चाहते हैं और इसके अलावा पंचायती राज सिस्टम से रिलेटेड भी कुछ इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं यहाँ पर जो कि यूटिलाइज की जाती है कि यहाँ पर आज की डेट में वो एरिया जहां पर पंचायती राज सिस्टम को हम लोग डायरेक्टली इंप्लीमेंट नहीं कर पाते हैं, इनडायरेक्ट वे में कैसे इंप्लीमेंट कर पाते हैं, ये है आप लोग बोल सकते हैं फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल एरिया, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारे संविधान के आर्टिकल दो सौ चौवालीस के हिसाब से कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रोविजन रखा गया यहाँ पर कि किस तरीके से सेल्फ गवर्नेंस बना सकते हैं, खासकर ट्राइबल मेजोरिटी वाले एरिया में। मतलब ये लोग जो ट्राइबल लोग होते हैं, जो आदिवासी वाले लोग होते हैं, ये हमारा सिस्टम नहीं समझते हैं। इनके खुद के अपने त्योहार होते हैं, खुद का अपना रहन सहन होता है, खुद की जिंदगी जीने का इनका तरीका होता है। तो इसीलिए यहाँ पर इस एक अपनी अपने एरिया को खुद से ही ये गवर्न कर सके वो काम प्रोवाइड करवाते हैं यहाँ पर फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल एरिया। मतलब हम जो रूल और रेगुलेशन बनाते हैं वो इनके ऊपर न थोपे जाएं, वो इनके ऊपर न इंप्लीमेंट किए जाएं और ये प्रॉपर वे में अपने हिसाब से स्टैब्लिश करके चल सके क्या क्या इनको किस तरीके से एरिया में फोकस देकर चलना है। तो उसी के हिसाब से यहाँ पर ट्राइबल पॉलिसी भी बार बार निकल कर आती है कि ट्राइबल वाले एरिया को उन्हीं के एरिया में उन्हीं के हिसाब से रहने का तरीका सिखाना, ये आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो शेड्यूल्ड ट्राइब यहाँ पर recognition of for the forest of forest right bill two thousand five, इसके अलावा फॉरेस्ट एक्ट आप लोग देखते हैं टू थाउजेंड सिक्स, इनके तहत भी बहुत सारे राइट्स प्रोवाइड कराए गए थे जो कि लोग रहते थे यहाँ पर इन वाले पर्टिकुलर एरिया में। तो ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। अभी न्यूज में क्या है, राजस्थान का कुछ एरिया यहाँ पर फिफ्थ शेड्यूल एरिया के अंदर अप्रूव कर दिया गया है कैबिनेट के द्वारा। ये एरिया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बंसवारा, यहाँ पर ये है डूंगरपुर। मतलब इतना ज्यादा नाम याद रखने की वैसे जरूरत नहीं है, बस इतना याद रख लीजिएगा कि अभी एक स्टेट, उनतीस स्टेट है हमारी कंट्री में, उसमें से एक स्टेट को कुछ एरिया को यहाँ पर फिफ्थ शेड्यूल के अंदर डाला गया है। इतना आइडिया आप लोगों को होना चाहिए। हाँ, अगर आप लोग राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो आप लोगों को फिर इसके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि लोकल एरिया में आप लोगों से इससे डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है अलग से, पर लेकिन सेंट्रल लेवल में आप लोगों का क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि कौन से स्टेट का एरिया अभी फिफ्थ शेड्यूल के अंडर में डाला गया है, ठीक है। तो हल्का सा आइडिया आप लोगों को इसके बारे में होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, बाकी का पॉलिटी में जाके आप लोग सारा पढ़ सकते हैं। पॉलिटी के सारे लेक्चर्स नीचे हैं। फिफ्थ शेड्यूल क्या होता है, फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल में क्या डिफरेंस है, पंचायती राज सिस्टम क्या होता है, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं यार इनसे छोटे छोटे निकल के आप लोगों के लिए, ठीक है। और आने वाले टाइम में आप लोगों के लिए रिविजन में जो आप लोग अभी रिविजन भी थोड़ा थोड़ा डालना स्टार्ट करूंगा मैं, आगे आने वाले टाइम में आप लोगों को कई सारी चीजें और भी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात की जा रही है जूट के बारे में, जिसको आप लोगों ने सुना होगा सन भी बोलते हैं कुछ वाले एरिया में, ठीक है ना। नॉर्थ इंडिया में ये आप लोगों को मैक्सिमम देखने को मिलेगा, खासकर वेस्ट बंगाल की बात कर सकते हैं, और आप लोग बांग्लादेश में तो बहुत ही ज्यादा है। जब तक इंडिया को डिवाइड नहीं किया गया था तब तक बांग्लादेश और जो हमारा आज की डेट में वेस्ट बंगाल है, ये बहुत बड़ा इंडस्ट्री, बहुत बड़ा एक इंडस्ट्री आप लोग बोल सकते हैं जूट की, पर लेकिन फिर डिवाइड हो गया दोनों बीच में आप लोगों को देखने को मिलेगा, उसकी वजह से प्रॉब्लम आ गई काफी, पर आज की डेट में भी काफी हद तक आगे बढ़ चुके हैं। तो ये जूट होता है, सन होता है, इसको ये उगाया जाता है खेतों में, फिर उसके बाद में इसको पानी में डुबोया जाता है, पानी में डुबो के ऊपर से परत उतारी जाती है, ये आप लोगों के सामने है। और इस परत से उतारने के बाद में फिर इसको कई तरीके से यूटिलाइज किया जा सकता है। ये बैग बनाने में आप लोग देखते हैं, बैठ कोई भी इस तरीके की चीजें बनाने में, या फिर बैठने के लिए मुड्ढे वगैरह आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है ना। छोटी छोटी आप लोगों ने ये छोटी छोटी बैठने की जो नहीं होता है, छोटी छोटी मतलब क्या बोलते हैं उनको, थोड़ा सा वो नहीं होता है, पिड्ढे टाइप के होते हैं, ये भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं। मतलब कई सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलती हैं, ठीक है। मुड्ढे, छोटी छोटी मुड्ढी सी होती है, जो छोटी गोल गोल होती है, उन पे बैठने का रहता है। तो बहुत सारे प्रोडक्ट, बैग वगैरह या फिर रस्सी वगैरह, दुनियादारी की बहुत सारी चीजें बनाई जाती हैं। तो अभी न्यूज में किस लिए है? न्यूज में इसलिए है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस रख दिया गया है रो जूट के लिए। मतलब कहने का यह है, पहले जो रो जूट हुआ करता था वो पैंतीस सौ रुपए पर क्विंटल हुआ करता था, और आज की डेट में ये ये है थर्टी सेवन हंड्रेड, मतलब दो सौ रुपये बढ़ा दिया गया है, ताकि अगर कल को जूट की पैदावार बहुत ज्यादा हो जाए तो इनकी पैदावार ज्यादा होने की वजह से इनका प्राइस डाउन ना हो जाए। गवर्नमेंट का ये ड्यूटी बनती है कि प्रोटेक्ट किया जाए किसानों को, उसी के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जाता है। मतलब मिनिमम सपोर्ट करना ही करना है, इतना प्राइस तो किसानों को मिलना ही मिलना है, चाहे कितना भी प्रोडक्शन क्यों ना हो जाए, ये इंश्योर किया जाता है यहाँ पर हमारी कंट्री में जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा। इसीलिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस आप लोग यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है ना। एग्रीकल्चर मार्केट में आप लोग बोल सकते हैं इंटरवेंशन किया जाता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस की हेल्प से गवर्नमेंट के द्वारा, ताकि किसानों को प्रोटेक्ट किया जा सके। तो सेंट्रल गवर्नमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा स्टार्टिंग में ही ये अनाउंस कर देती है जब बुआई का सीजन होता है, मतलब सोइंग सीजन होता है, ताकि आने वाले टाइम में आसानी से प्रोटेक्ट उसको किया जा सके पर्टिकुलर एरिया को। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा कि कितना कितना यहाँ पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस इंक्रीज किया गया है, तो ये पैंतीस से सैंतीस कर दिया गया है। इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पता होना चाहिए। ओके, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है यहाँ पर इंडिया और मलेशिया के बारे में। तो ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज आप लोग देखते हैं इंडिया और मलेशिया के बीच में, यहाँ पर मलेशिया में चली है ये ये अभी चलने वाली है आगे आने वाले टाइम में, कब से कब तक, अप्रैल थर्टी से मई तेरह तक। तो ये है यहाँ पर हरिमाऊ शक्ति, इसके बारे में आप लोगों का आइडिया होना चाहिए, पूछा जा सकता है किस किस के बीच में है। तो ये है इंडिया और मलेशिया। तो दोनों के एक बार मैप में निहार लेते हैं। ये हो गया हमारा प्यारा इंडिया और यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा Malaysia, Vietnam, Thailand, Myanmar, Philippines, Indonesia. तो इस वाले एरिया की बात की जा रही है, खासकर इस वाले एरिया की, ठीक है। बे ऑफ बंगाल से क्रॉस होकर आप लोग देखते हैं यहाँ पर। तो ये यही रहेगा कि एक दूसरे से क्या क्या हम लोग सीख सकते हैं, किस तरीके से हम लोग मिलकर आगे बढ़ सकते हैं, किस तरीके से कोऑपरेट कर सकते हैं, एक दूसरे के एक्सपीरियंस से क्या क्या चीज़ें अच्छी अच्छी हम सीख के आगे बढ़ सकते हैं, काउंटर इंजर्जेंसी हम किस तरीके से टैकल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम अगर निकल के आती है इस पर्टिकुलर एरिया में किस तरीके से शांति बनाए रख सकते हैं। तो इन सब चीज़ों पर फोकस दिया जाता है इन सब एक्सरसाइज में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखिएगा किस किस के बीच में ये याद रखिएगा, और लोकेशन तो आप लोगों के माइंड में छपी ही होनी चाहिए उस पर्टिकुलर एरिया की। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है यहाँ पर ब्रिगेडियर फ्रांसिक के बारे में। इनका नाम आप लोगों को पता होना चाहिए, क्यों? क्योंकि नाइनटीन सेवेंटी वॉर की नाइनटीन सेवेंटी वन की जो वॉर थी वो काफी इंपॉर्टेंट थी और बहुत बड़ा रोल प्ले किया गया था इनके द्वारा वहां पर लॉजिस्टिक सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए। तो इस तरीके से अगर कोई ऐसा पर्सन जो कि बहुत बड़ा चेंज हुआ है हिस्ट्री में, उससे कोई कनेक्ट है तो आप लोगों को पता होना चाहिए। इनको विशिष्ट सेवा मेडल भी मिला मिल चुका है, तो इसलिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए उन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया था उस टाइम पर, और आप लोगों को देखने को मिलेगा उसी की वजह से जो आज की आज की डेट में हम लोग देखते हैं बांग्लादेश का निर्माण हो रखा है। तो इस तरीके से अगर कोई ऐसा स्पेसिफिक पर्सन है जिसकी वजह से हिस्ट्री में बहुत कुछ चेंज हुआ है, आप लोगों को पता होना चाहिए। डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि किससे वो कनेक्टेड थे और क्यों वो न्यूज में थे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को इनके बारे में हल्का सा पता होना चाहिए। नेक्स्ट है आप लोगों का पॉलिटिकल रिवीजन। जाकर आप लोगों को यहाँ पर आइए देखना है कि परिवार न्यायालय क्या होते हैं, फैमिली कोर्ट क्या होते हैं। आज यहाँ पर आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, जाकर वीडियो पर क्लिक कर डायरेक्ट जाकर आप लोग इसको देख सकते हैं कि क्या होते हैं कोर्ट और किस तरीके से यहाँ पर ये काम करते हैं। पूरे डिटेल में इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड कराई गई है। यहाँ पर भी लिंक मिल जाएगा, यहाँ पर भी, और डायरेक्ट भी आप लोग यहाँ पर जो अभी लिंक आप लोगों को दिखा होगा इस पर भी क्लिक कर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ये है आप लोगों को, इसके बारे में आप लोग अगर ज्यादा जानना चाहते हैं तो जाकर देख लीजिएगा। तो देख लेते हैं क्या क्या रिवीजन किया, वो एक बार रिवीजन कर लेते हैं क्या क्या हम लोगों ने डिस्कस किया। पहले आप लोगों के सामने यही है कि आप लोग देखिए, इन सब चीजों से दूर रहिए तो ही बहुत ज्यादा फायदा है। नेक्स्ट हम लोगों को देखने को मिला इंडिया की रैंक है एक सौ अड़तीस वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम के बारे में, तो आप लोगों का आइडिया होना चाहिए एक सौ अस्सी कंट्री में से रैंक निकाली गई है। नेक्स्ट आप लोगों के सामने सेकंड एडिशन यहाँ पर उन्नत भारत अभियान के बारे में हम लोगों ने जाना किस तरीके से गांव वाले एरिया को हम लोग डेवलप कर सकते हैं। आप लोगों ने देखा किस तरीके से एड दिया गया है नाबार्ड के द्वारा उत्तर प्रदेश को और किस किस एरिया के लिए डेवलपमेंट के लिए दिया गया है, ये देखा। लीगल असिस्टेंट हम लोगों ने देखा वर्ल्ड bank के साथ में मिलकर किस तरीके से हम लोग अपना फार्मास्यूटिकल सेक्टर को आगे बढ़ा रहे हैं। बैम्बो मिशन के बारे में हम लोगों ने जाना किस तरीके से रीस्ट्रक्चर इसको किया गया है। हम लोगों ने देखा शेड्यूल एरिया राजस्थान का कुछ एरिया ला दिया गया है फिफ्थ शेड्यूल के अंदर में। बाकी मैंने आप लोगों को लेक्चर देखने के लिए बोला है, वो देख सकते हैं मोर इन्फॉर्मेशन के लिए। मिनिमम सपोर्ट प्राइस रू जोट के लिए हम लोगों को देखने को मिला और क्या क्या इसका यूटिलाइजेशन होता है वो हम लोगों ने डिटेल में जाना। नेक्स्ट आप लोग यहाँ पर देखने को मिला ये है ये हरिमाऊ शक्ति एक्सरसाइज जो कि इंडिया और मलेशिया के बीच में ज्वाइंट एक्सरसाइज है, हम लोगों ने डिटेल में इसके बारे में जाना।
नेक्स्ट आप लोगों को यहाँ पर जानने को मिला यहाँ पर ब्रिगेडियर फ्रांसिक के बारे में, इनके भी बारे में आप लोगों को आइडिया होना चाहिए, ये अभी एक्सपायर हुए हैं। ओके, और इसके अलावा आप लोगों को जाकर रिवाइज करना है फैमिली कोर्ट के बारे में। और बाकी शाम को मिलता हूँ आप लोगों को पांच बजे क्वेश्चन की वीडियो के साथ में, ठीक है। और आने वाले टाइम में मैंने आप लोगों को बताया फर्स्ट जून से आप लोगों को कई सारे चेंज देखने को मिलेंगे दोनों ही वीडियो के अंदर। तब तक आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए। आज के लिए इतना ही। Thanks a lot for listening. जय हिंद।